नमस्कार, राधे राधे, हर हर महादेव। मैं आपका Acharya Dev. चर्चा मासिक राशिफल, मार्च माह कैसा जाएगा, होली कैसी रहेगी आपकी, सतरंगी रहेगी या रंग में पड़ेगा भंग? महाशिवरात्रि भी इसी माह में आ रही है, तो महाशिवरात्रि का पर्व कैसा रहेगा आपके लिए, मंगलकारी। चलिए पहले दोनों पर्वों की अनंत शुभकामनाएँ। खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए, राधे राधे करते रहिए और चैनल को सपोर्ट करते रहिए, सब्सक्राइब करते हुए आगे बढ़िए। हम बात करेंगे वृश्चिक लगन vrischik Rashi के जातकों के लिए या गोचरी स्थिति कैसी रहेगी इस माह की। एक लाइन में आपको बोलूं कि होली बहुत सुंदर जाएगी, सब कुछ अच्छा होगा, सुनने में अच्छा लगेगा, लेकिन ऐसा होता नहीं। टू the point चीज़ों को समझिएगा, फिर आगे बढ़िएगा। हमने आपको फरवरी माह में एक उपाय बताया था, ग्रहण योग भी पड़ेगा और गुरु और शनि मंगल का दंगल योग भी बनेगा। तो हम इसको दोनों पार्टों को थोड़ा साइड में करके फिर चीज़ों को आगे ले जाते हैं। तो पहले काया राखे धर्म है, शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम। बहुत सी चीज़ों से आप इसलिए बच जाओगे, बहुत सी चीज़ों से, नकारात्मक चीज़ों से इसलिए बच जाओगे क्योंकि आपके मंगल लाभ के घर में जाने वाले हैं। आप के ऊपर कोई इल्ज़ाम आ जाए, आपके ऊपर कोई परेशानी आ जाए, आप उस प्लेस से दूर चले जाओ। आपका इम्यूनिटी सिस्टम मजबूत है तो फिर आपको कोई परेशानी नहीं आएगी। बहुत लोग कोरोना में निपट गए, लेकिन जिसका अंदर से will power मजबूत था ना, वो टिका रहा, लड़ा और संघर्ष करके विजय प्राप्त किया। इसलिए यह जो मंगल की गोचरी स्थिति है इस समय, वो संघर्ष के साथ आपको आगे बढ़ाने वाली है। तो मंगल महाराज को देखें तो मंगल महाराज सात मार्च से आपके धनिष्ठा में ही रहेंगे, मतलब यहाँ धनिष्ठा का ही प्रभाव रहेगा तो बेहतर है। माने उच्चता वाला जो प्रभाव आ रहा है ना, मार्च में ही मंगल का उच्चता वाला प्रभाव आ रहा है। फरवरी में उच्च के दिखाई दे रहे थे लेकिन उच्च के थे नहीं। इसलिए सेनापति जब उच्च है ना, सब पीट पाट के दुरुस्त कर देगा। क्या करेगा? पीट पाट के दुरुस्त कर देगा। चल कहाँ रहे हैं? लाभ अकाल पुरुष की कुंडली में लाभ भाव में चल रहे हैं, लेकिन आपकी कुंडली में पंचम भाव, चतुर्थ भाव में चलेंगे। कहाँ चलेंगे? चतुर्थ भाव में। चतुर्थ भाव जो है सुख का है। किसका है? सुख का। तो मंगल देव सुख देंगे। बढ़िया पॉइंट है। यहाँ पे शनि मंगल की युति जिसके लिए दंगल बना रही हो बना रही हो, आपके लिए दंगल उंगल नहीं बनेगा। परिस्थितियां विपरीत होती हैं जीवन में, लेकिन अगर आप मजबूती के साथ खड़े हैं और आपके अंदर क्षमता है जो लोग उपद्रव कर रहे हैं उनको दंड देने की, तो वही जो उपद्रवी हैं वो आपके साथ मिलकर कदम से कदम मिला के चलेंगे। ठीक।
अभी जो आंदोलन हो रहा है, ये आंदोलन पहले भी हुआ करता था, ठीक है। उन लोगों ने गोली चलवाई, तीन सौ लोग मर गए, पूरा आंदोलन शांत, शांत, पूरा शांत, चूं से पू नहीं। तो जब आप, जैसे आपके बच्चे हैं, आप उनको थोड़ा सा ढीला छोड़ दो तो सर पे चढ़ के तांडव करते हैं, लेकिन वहीं जूता उतारो और बिल्कुल शांति। तो आपके मंगल देव शक्तिशाली होके चल रहे हैं और शनि को अपने अंडर कस्टडी में ले लेंगे, क्योंकि राजा है भाई, आपकी कुंडली का क्या है, राजा। तो दंगल योग की जगह शनि को बोलेंगे बेटा बड़ी चर्बी चढ़ी है, चलो काम करो, दंगल करो तुम, मैं काम करा देता हूँ, काम में लगा देता हूँ। इसलिए दंगल योग नहीं बनेगा। किंतु घर में थोड़ा सा, घर में थोड़ा जो खिंचाव रहे वो रहेगा, प्रेम कम खिंचाव ज़्यादा, काम पे फोकस ज़्यादा, तो अच्छा है, जीवन काम करने के लिए है। तो यह समय उच्च के हैं और जब मौका मिले तो उसमें बेहतर काम करना चाहिए, तो बेहतर काम आप करते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, मंगल खष्टेश हैं, खष्टेश धनिष्ठा नक्षत्र में चल रहा है, अपने उच्च के नक्षत्र में चल रहा है, कोर्ट में विजय। तो अगर आपका कोई इस समय कोर्ट का काम है, कोई ऐसा पार्ट है जो उसकी वजह से कोर्ट में आप लटके हुए अटके हुए हो, तो भाई साहब इस समय बेहतर समय है। भाई साहब का मतलब बहन जी लोगों के लिए नहीं, बहन जी लोग शिकायत करते हैं कि आप मेरे, हमें इंगित ही नहीं करते हो, सबके लिए यहाँ पे जातक और जातिका दोनों बराबर हैं। तो यह मौका है आपको कोर्ट में विजय प्राप्त करने के लिए, क्योंकि मंगलदेव उच्च के होके चल रहे हैं, अतः कोर्ट में विजय प्राप्त कराएँगे, ठीक। तो ये शनिदेव, अब आप देखें शनि महाराज की जो स्थिति बन रही है आपके कुंडली में, ये 9 मार्च से बेहतर फल देंगे, मीन नवांश में जाएँगे, राशि में वहीं पे रहेंगे। भाई मेरे साथ थोड़ा सा टेक्निकल फॉल्ट ही आता है लोगों के लिए कि तुरंत तो बोलेंगे राशि तो वही है। नवांश कुंडली का जो आधार स्तंभ है वो है नक्षत्र और उसमें नवांश, तो नवांश में जाके ही फल मिलता है। मीन मतलब प्रेम, मीन मतलब संतान, मीन मतलब बुद्धि, मीन मतलब गुरु की दूसरी राशि धन, धन का सुख, तो शनिदेव भी सुख देंगे, ठीक। किसका सुख देंगे भाई? आप घर बना रहे हो उसमें सपोर्ट कर देंगे, संतान के एजुकेशन में सपोर्ट कर देंगे, प्रेम कहीं शुरू करा उसमें सपोर्ट कर देंगे, तो स्थिति बेहतर जाएगी। यहीं पे आपके बुधदेव और आपके शुक्रदेव, बुध और शुक्र दोनों यहीं गोचर करेंगे। <clears throat> सात मार्च को शुक्रदेव आ जाएँगे और सात मार्च को ही बुधदेव आ जाएँगे। सात मार्च को नहीं, सात मार्च को बुधदेव मीन में चले जाएँगे और शुक्रदेव कुंभ में आएँगे, ये पॉइंट है। तो शनि शुक्र की युति, जब शनि शुक्र की युति हो तो शास्त्रकार कहते हैं कि आपको मंत्री पदत्व मिल सकता है। क्या मिल सकता है? बड़ा पद मिल सकता है। तो भाई आप इस समय चुनावी गहमा गहमी चल रही है, टिकट के चक्कर में हो तो टिकट आपको मिल सकता है। किसी स्त्री का या स्त्री हैं तो पुरुष का सपोर्ट लीजिए और आगे बढ़ जाइए।
आपको संभावनाएं बनती हैं। ये गोचर है, संभावना है, क्लियरिटी तो चार पांच पॉइंट को लेके बढ़ेगी, तो यहाँ पे संभावनाएं बनती हैं कि आप आगे बढ़ सकते हैं। बुधदेव का नीच का होना, बहुत दिन नीच के नहीं रहेंगे, तो बुधदेव का नीच का होना लाभ में रुकावट, लाभ में रुकावट, उदर में कष्ट, पेट संबंधी विकार, उदर विकार आपको आएगा, पक्का आएगा। तो खान पान पे ध्यान रखो, हाजमोला वगैरह खाते रहो, थोड़ा सा आ, पानी वानी साफ सुथरा पियो। इस समय थोड़ा सा आप मेथी खाया करिए। देखिए जो ये रोग होते हैं ना, वात पित्त कफ की देन है। इसमें मेथी खाना आपके लिए बेहतर परिणाम देगा। हल्दी ज़्यादा खाना, हल्दी ज़्यादा खाओगे कट थोड़ा कड़वा लगेगा, तो मेथी खाइए, बेहतर रहेंगे। आंवला खाइए, बेहतर रहेंगे। तो स्वास्थ्य में पेट थोड़ा सा दब रहा है, बकाया चीज़ें ठीक हो रही हैं। शनि को मैंने बताया कि शनि बेहतर कंडीशन में है। शनि महाराज गुरु का प्रभाव लेके यस टका नास्ति वाला की बात खत्म करके टका देने की कोशिश करेंगे। टकटकाना नहीं पड़ेगा, टका मिलेगा। गुरु महाराज की स्वतः अगर बात करें तो गुरु महाराज अभी भरणी के द्वितीय पदा में चल रहे हैं। किसमें? भरणी के द्वितीय पदा में, और भरणी के तृतीय पदा में आएंगे ये सोलह मार्च से, ठीक। तो ठीक है, तृतीय पदा भी आपके लिए लाभकारी है। तुला आएगा, तुला मतलब विदेश से लाभ, विदेश का प्रभाव, तो विदेश से लाभ, विदेश का प्रभाव। तो गुरु महाराज धीरे धीरे बेहतरी कर रहे हैं। गुरु से बिल्कुल टेंशन पालिएगा, गुरु मजा देंगे आपको, गुरु डेफिनेटली आनंद देंगे देंगे, ठीक। अब सूर्य राहु की युति, महत्वपूर्ण युति, ओवर कॉन्फिडेंस में मत रहिएगा। हालांकि सूर्य राहु की युति के भी मैं एक्स्ट्रा वीडियो आपको दूंगा सभी राशियों पे, क्योंकि ये जो युति होती है ना, हमें लगता है कि हमारे जैसा कोई नहीं है, मुझे लगता है कि जो मैं कर सकता हूँ वो कोई नहीं कर सकता, इसी का नाम ओवर कॉन्फिडेंस है। जो मैं कर सकता हूँ आप भी कर सकते हैं, आप हो सकता है मुझसे बेहतर कर सकते हैं, ये विश्वास है। नहीं मैं आपसे आपके बराबर करूँगा, आपसे डिफीट नहीं खाऊंगा, ये आत्मविश्वास है। मुझे आप हरा ही नहीं सकते, मेरे से बेहतर कोई कर ही नहीं सकता, इसको बोलते हैं अति आत्मविश्वास, इसको बोलते हैं ओवर कॉन्फिडेंस। और ओवर कॉन्फिडेंस मुश्किल में डालने वाला होता है। सूर्य राहु की युति, राहु यहाँ पे मजबूती के साथ <clears throat> आगे बढ़ रहा है। कारण क्या है मजबूती के साथ आगे बढ़ने का? कि शनि को सपोर्ट में ले रखा है और खुद बुध के नक्षत्र में बैठा हुआ है। जो नवांश है उसमें भी वो मजबूती प्राप्त कर रहा है, इसलिए सूर्य को दबाएगा। तो क्या करेंगे भाई साहब? सीनियर इज ऑलवेज राइट, मैं अक्सर बोलता हूँ, बड़ा बड़ा है, ठीक है। आप कितने भी बड़े हो जाओ, एक कहावत है ना कि छाती कितनी भी बड़ी हो जाए, मतलब सीना आपका कितना भी चौड़ा हो जाए, वो गर्दन के नीचे ही रहेगा। कितना भी चौड़ी कर लो, कितना भी जिम जाओ, गर्दन से ऊपर सीना नहीं जा सकता आपका। उसी तरह आप कि बड़े पंख निकल सकते हैं। आप किसी पद पे काम करते हैं, किसी मंत्री से परिचय हो सकता है, लेकिन सीनियर इज सीनियर भाई, वो जब चाहेगा रगड़ देगा आपको। इसलिए इस समय सीनियर से बिल्कुल मत टकराइएगा, बिल्कुल मत टकराइएगा भाई, नहीं तो यहाँ पे थोड़ा सा तलवार लटक सकती है आपके नौकरी पे। स्थानांतरण का योग भी बन सकता है, स्थानांतरण का योग भी बन सकता है और नौकरी पे कुछ आपको टीडी वगैरह ऐसी जगह भेजा जाएगा जहाँ पर जाने का मन ही नहीं करेगा, लेकिन जाना पड़ेगा। तो ग्रहण योग से हंड्रेड परसेंट ध्यान रखना है। उपाय मैंने आपको पहले बता दिया, आशा करता हूँ आप उपाय करके रखे होंगे। ये जो शनि मंगल का दंगल योग बन रहा है, इससे बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, क्योंकि मंगल शनि को अपने अंडर कस्टडी में लेके काम कराएँगे। ये प्राइम मिनिस्टर है, केंद्र में ही घूम रहा है, कोई डाउट ही नहीं है, कोई संदेह ही नहीं है। यहाँ पे जो ध्यान देना है वो गुरु, सूर्यदेव और राहु देव की युति को। तो अपने सूर्य नारायण को मजबूत करके रखेगा। ओम घृण सूर्याय नमः। पिता या पिता तुल्य लोगों को प्रणाम करके चलिए, पिता या पिता तुल्य लोगों को प्रणाम करके चलिए, परिणाम आपके फेवर में आएगा। खराब चीज़ जो है, राहु की चीज़ों को खराब मत करिएगा। इस समय किसी से स्टील का आइटम, घड़ी वगैरह या इलेक्ट्रिक आइटम गिफ्ट मत लीजिएगा, ठीक, नहीं तो राहु और प्रबल हो जाएगा। घर में कोई इलेक्ट्रिक आइटम खराब पड़े हुए हैं तो उनको तुरंत तत्काल बाहर कर दीजिए। कबाड़ आपने इकट्ठा कर रखा है, बाहर कर दीजिए। बाथरूम गंदा करने की आदत है, ये आदत आपको भारी पड़ेगी, इसलिए खुद साफ कराइए, किसी साफ कराइए, खुद साफ करिए, साफ करा के रखिए, क्लीन रखिए, चीज़ें बेहतर होंगी। इसी बीच महाशिवरात्रि फर्स्ट वीक में आ रही है, फर्स्ट वीक के एंड में या सेकंड वीक में आ रही है, और फिर ट्वेंटी फाइव को होली आ रही है। तो होली बेहतर जाएगी, कोई डाउट नहीं है। होली के बाद की स्थितियाँ जो है ना, वो थोड़ा सा दबाव में आएंगी। महाशिवरात्रि भी आपके लिए एक पर्व है। देखिए, मैं अक्सर कहता हूँ कि परमात्मा जब आपको परेशानी देते हैं तो उसके पहले परिहार या उपाय दे देते हैं। तो महाशिवरात्रि आपके लिए एक अवसर है भाई। ग्रह नक्षत्र सब उसी के रोम रोम में घूमते हैं। ये जिसको अभी धीरे धीरे साइंस जैसे जैसे अपग्रेड होता जाएगा ना, सनातन धर्म की कही हुई बातें धीरे धीरे बढ़ेंगी। पहले लोग मानते ही नहीं थे, लगते थे उनको एक ही ब्रह्मांड है, जबकि हमारे शास्त्रों में सहस्र शीर्षा पुरखा सहस्राक्षा बोलते हैं, हजारों हाथ, हजारों पैर, हजारों, मतलब कहा गया है कि विष्णु जी के रोम रोम में ब्रह्मांड है। उसी तरह इस, इस पूरे जो हमारा बना हुआ है सिस्टम, इसमें न जाने कितने ब्रह्मांड हैं, न जाने कितने सूर्य हैं। तो ये भगवान के नखशिख में चलने वाली चीज़ें हैं, रोम रोम में चलने वाली, उनके शरण में जाएंगे, उनके सहारे से रहेंगे, सारी चीज़ें ठीक हो जाएंगी। त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधनात् मृत्योर्मुच्य मामृतात्या भावी मेट सकहि त्रिपुरारी। त्रिपुरारी मेट देंगे भाई, लिखा हुआ मेट देंगे। ये महाकाल है, जो काल का भी बाप है ना, उसको नाम है महाकाल। तो इनके शरण में रहिएगा। कोई भी परेशानी नहीं है तो भी इनकी आराधना करिएगा। महाशिवरात्रि एक विशेष पर्व है। जो रात्रियां हैं ना, वो हमारे बॉडी को रिचार्ज करने के लिए है। जैसे नवरात्रि, चार बार नवरात्रि पड़ती है, महाशिवरात्रि, इस दिन की जो पूजा आराधना होती है विशेष फलदायी होती है। तो चलिए, खुश रहिएगा, स्वस्थ रहिएगा, मुस्कुराते रहिएगा। सूर्य नारायण को मजबूत करने के लिए पिता से प्रतिवाद मत करिएगा, बड़ों से प्रतिवाद मत करिएगा, छोटों को सपोर्ट करते हुए बढ़िएगा। शनि मंगल दोनों माताओं के बीच थोड़ा सा तारतम्य में प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, आपकी माँ और आपके बच्चों की माँ में। बकाया तनाव नहीं रहेगा, थोड़ा सा संभल के चलना होगा, क्योंकि वक्त थोड़ा सा कहता है संभल के चलें। शेष खुश रहिए, स्वस्थ रहिए, मुस्कुराते रहिए। कोई नया अपडेट होते ही तुरंत मैं आपको अपडेट करता रहूँगा।